खेलो स्थुडन्स आपका बाय दोक वार प्रषियर से वेलकूम हमने प्लांट्स सेस्टिमेटिक का सब्जेकट स्टार्ड किये जिसमें हमने फॉर्स्ट लेक्ट्टर में इंट्रोड़क्शन आफ सेस्टिमेटिक, टैक्सacements के एम्स और next lecture में हमने nomenclature और उसके history और binomial nomenclature यानि nature में जितने भी plants हैं उनको किस तरह scientific name given किया जाता है अगर किसे species के दो आथर हो एक ने उसके genus को identify किया हो और second उसके species को identify किया हो तो फिर उसके लिखने का कौन सा rule है अगर उसके साथ year को हम लिखेंगे फिर उसके कौन से rules है ऐसे वो कौन से case हैं जिसमें हम genus और specific epithet यानि species के नाम दोनों को हम capital letters से show करते हैं तो इन सब चीज़ों को हम basic to advance हम previous lecture में cover कर चुके हैं तो आज के lecture में nomenclature of hybrid plant यानि वो plants जो पहले nature में exist नहीं करते थे हमने दो different species का अपस में cross pollination कराया और उसके result में जो हमारे पास new plant यानि new species produce हुई हम उसे कहेंगे hybrid plant next हमारे पास है hybrid gender यान जो हमारे पास plant species होगी वो किसी genus का ही एक member होगा उस genre को हम किस तरह show करेंगे किस तरह represent करेंगे कि हमारे पास यह hybrid gender है उसके बाद हमारे पास है cultivated plant यान जितने भी हमारे पास wild species होते हैं wild plants होते हैं हम उसको cultivate करते हैं hodicals और agriculture के लिए अपने yield को encourage करने के लिए तो इनको लिखने के कौन कौन से rules हैं तो one by one हम इसको discuss करते हैं first one हमारे पास है hybrid plant इसकी definition को हम देखें the offspring of two different species are varieties is called hybrid plant यानि दो different species का जब हम आपस में cross pollination कराते हैं और उसके result में जो हमारे पास new plant produce होता है तो हम उसे कहेंगे hybrid plant अगर हम इसे diagram में देखें यह जो आपको plant नजर आ रहा है इसका नाम है pomato potato और tomato के world को जब हम combine करते हैं तो उस rules के हिसाब से इसका नाम है pomato देखें इस plant में आपको जो roots हैं वहाँ पर आपको potato शो हो रहे हैं और इसके उपर वाले जो aerial parts है वहाँ पर आपको tomatoes शो हो रहे हैं याणि tomato आपको शो हो रहे हैं तो एक ही plant पर हमारी दो requirements fulfill हो रही है potato भी हमें मेरे हैं और tomato भी मेरे हैं और कम वाक्त में बहुत ज्यादा yield हमें मेरी है तो यह हमारे पास hybrid plant है according to nomenclature जो इसका नाम है वो है pomat होगा this cross pollination is done to combine desirable traits from each parent such as disease resistant, improved yield और unique characteristics यानि हम अपने desirable traits जो हमारे पास होंगी वो हम achieve कर सकते हैं दोनों parents से for example अगर हम इस diagram को देखें इस diagram में आपको शोर है हमारे पास दो plants हैं यह देखें हमारे पास दो plants हैं इस plant हमारे पास white color के फलावर है और इस पे yellow color के फलावर है जब इन दोनों का हमने cross pollination कराई तो जो third हमारे पास plant है वो hybrid plant दा तेखें इस पर हमारे पास white flower भी है और yellow flower भी है तो यह हमारे पास दोनों जो flower हैं वो दोनों different parents की दोनो qualities hybrid plant में मजूद हैं तो अगर हम इसे genetically देखें तो genetically देखें तो हमारे पास इस plant में आपको यह दो plant है और इनमें यह हमारे पास genes हैं तो यह दो parent plants हैं तो इनमें अगर हम देखें तो यह genes हैं जो इस position पर present हैं तो अगर हम second parent species को देखें तो इनका जो gene की species होगी वो parent one से different है इन दोनों को जब हम cross कराए है जो हमारे पास hybrid plant आया है तो इसमें आप देखें इसमें जो genes था इस plant वाला तो वो उपर वाली position पर भी present है और इसका देखें नीचे वाली परेजेंट है तो सेम इसी तरह गर हम B1 और B2 वाली का देखें तो इन दोनों के genes hybrid plant में present है तो genetically भी वो तमाम qualities present होगी hybrid plant में जो उसके parent species में present ही next हमारे पास है hybrid genre the taxonomic groups that are formed by the crossing of two different genre यानि दो different genre का जब हम आपस में cross कराएंगे तो हम उसे कहेंगे hybrid genre याद रहे जो हमारे पास hybrid genre है genre मिलके families बनाती है तो एक family में दो different genre का cross जब हम कराएंगे तो हम उसे hybrid genre कहेंगे these hybrid genre are created through intergeneric hybridization intergeneric hybridization की जो term use होती है वो एक family के दो genre जो आपस में closely related हो उसके लिए intergeneric hybridization की term use होती है which involve the crossing are two distinct genre that are closely related अब देखें यहाँ पर एक concept use होता है कि यहाँ पर कहा रहा है कि हम एक family की जो दो genre होंगे हम उनका आपस में cross-pollination कराएंगे क्योंकि वो एक दूसरे के closely related होंगे हमारे पास जो taxonomic rank है यानि kingdom, phylum, class, order यह हमारे पास taxonomic rank है यह phylogenetic relationship की base पर यानि hierarchical दर्जा बंदी जो इनकी की गई है वो phylogenetic base पर की गई है यहाँ पर एक point note करने का है जो हमारे पास taxonomic classification है यानि kingdom, phylum, class, order, family, genus, species तो इन सब को phylogenetic relationship की base पर classify किया गए इनमें जितनी भी species हैं वो एक दूसरे के similar है तो इसी वज़ा से similar species को genus में रखा गया है और जो genus आपस में closely related थे similarity show करते थे उनको family में रखा गया तो इस base पर इसको classify किया गए तो हम क्या सकते हैं कि एक family में जितने भी general है वो एक दूसरे से similarity show करते होंगे और जो हम cross कराते हैं दो distinct genre होगे उनकी हम यह देखेंगे कि उनकी जो characteristics होंगे जो उनकी qualities होंगी उससे हम easily note कर सकें distinct genre the result hybrid of spring exhibit show करेंगी characteristics and traits that are combination of the parent genre जो हमारे पास hybrid of spring होगी वो दोनो जैनर की qualities को show करेगा for example अगर हम इस diagram को देखें जो हमारे पास white flower वाला plant है यह किसी ओर collar का है और जो yellow flower वाला है हम इसको देखें हमारे पास a grape fruit है जो और जैनर का है और हमाई पास a cent green है इन दोनों जैनर का जब हम आपस हमें cross कर दा है तो हमें जो fruit मिला है वो tangy low है लेकिए इसमें आपको दोनों का different नजर आ रहा है difference है दोनों different जैनला का है लेकिन जब दोनों का cross कराए है तो हमें वो different species मिली है जो दोनों की characteristics show कर रही है next one हमारे पास है intergenric hybrid यानि जो term हमारे पास उपर यूज होई थी intergenic hybrid की एक cross between two plants in two different gender in the same family इसको लिए हम जो term यूज करते हैं वो intergenic hybrid की यूज करते है next one है nomenclature of hybrid plant hybrid plant को nomenclature ने scientific name given करने के कौन-कौन से rules है तो उसको मेरे चार step में divide ही है first one है determine the parent species यानि हमारे पास जो hybrid plant होगा उसके दोनों parent species का हमें पता होना लाजमी है उसी के base पर ही हम उसको name given कर सकते है identify the two parent species that were cross to produce the hybrid plant for example हमारे पास दो species हैं एक है rosa kenina एक है rosa brugosa यह हमारे पास एक hybrid plant की दो parent species का नाम है second step जो हमारे पास है write the genus name write the genus name which is the first part of the Botanical Name the genus name is rosa according to biromaloman creature किसी पे species का जो नाम होता है वो दो पाड़ पर होता है first part उसका genus होता है जो second होता हो उसका specific epithet होता है तो हमने उसका first part जो genus होगा हमने उसको note करना है second step में हम लिखेंगे write the species name of the first parent तो first parent का जो नाम होगा हम उसको नोट करेंगे first parent का जो नाम था वो canina था rosa canina तो हम canina यानि उसकी specific epithet को नोट करेंगे fourth हमारे पास है write the species name of the second parent जो second parent था वो हमारे पास rucosa था तो fifth step में हम fourth points को combine करेंगे combine the specific name of the parent species using an x-samble जो हमारे पास x-samble है वो hybrid species यानि hybrid cross को represent करेगा अब देखें अब हम five points को इस एक example में हम इसको clear करते हैं first one हमारे पास है rosa canina जो हमारे पास first parent species था वो क्या था rosa canina तो हमने rosa लिख लिए जो हमारे पास genus था उसके बाद canina जो हमारे पास species का नाम था उसको लिखा उसके बाद हमने cross का निशान लगाया उसके बाद rosa और goza जो हमारे पास second parent का नाम था तो इसी तरह हम किसी भी जो हमारे पास hybrid plant होगा हम उसको scientific name given कर सकते हैं तो second one हमारे पास है no man culture of hybrid genera तो hybrid genera जैने जैनर को indicate करने के लिए कौन-कौन से अरूज है इसको यह तीन steps है first step हमारे पास है use the prefix x यानि किसी भी genera का नाम हम जब show करेंगे कि हमरे पास hybrid है उससे पहले multiple sign का show करना लाजमी है तोंकि यही hybrid cross को show करता है next step हमारे पास है combine the parent genera जो हमारे पास parent genera होंगे दो genera उनके नाम को हम combine करेंगे जिस तरह हमने first example में देखा था एक tomato था एक potato था यह तो हमारे पास species थी यह कि इनको जब हमने combine किया था तो हमारे पास tomato world बना था तो same इसी तरह हम को जब इनके नाम को combine करेंगे genera को तो for example अगर हम देखें इस line में यह hybrid between the general rosa and rubus यह हमारे पास दो general है एक rosa एक rubus है the hybrid genus would be written cross ruzubus तो आप देखें हमारे पास जो multi person x हो गया यह हमारे पास first sign हो गया कि हमने इसको as prefix हर genus से पहले लिखने है क्योंकि यह hybrid cross को show करेगा तो next जो हमारे पास नाम है वो rosa का first three letter और rubus के last letter इन दोनों को combine करके जो हमारे पास world बना है वो rosa bus बना है तो यह हमारे पास एक hybrid genus का name आगे second हमारे पास था combine दा parent genus तो third हमारे पास था umid दा species name जो हमारे पास species का नाम होगा हम उसको include नहीं करेंगे first one हमारे पास example है treaty kozy kale और second हमारे पास है किया है तो हमारे पास treaty जो इसके first नाम है और scale जो हम इसके last part का नाम है तो इन दोनों को combine करके treaty scale नाम होगा next हमारे पास pyronia है तो pyros spidely है pyr और sidonia से उसके last world यह है जिससे हमारे पास world बना है pyronia जो कि एक unique hybrid name है first one हमारे पास step है choose a unique name select a distinctive name that is not already in use of any other plant वो हम नाम यूज़ करेंगे जो किसी पहले plant को नाम ना given किया गया हो या किसी भी cultivated species को नाम ना given किया गया हो इसलिए first step हमारे पास है unique name यह होना लाजमी है this helps avoid confusion maintain clarity within the horticulture community तो हमारे पास जो unique names होगा वो एक confusion से भी हम बाच सकते हैं और वो एक clarity शो करेगा holy culture agriculture में भी और वो easily memorable भी होगा अब cultivated जो name होगा उसके लिखने के दो फार्मेट है जो first फार्मेट है use single quotation mark यानि किसी भी cultivated जो हमारे पास plant होगा जो हम उसको unique name गेंगे हम उसको single quotation mark में हम शो करेंगे binomial nomin culture as a जो हमने उसको नाम given किया गया था जो दो पार्ट थे वो वैसे के वैसे लिखेंगे उसके बाद जो variety का नाम होगा हम उसको single invalid कोमाज में लिख देंगे for example अगर हम इसमें देखें the species rosa canyon जो हमारे पास है यह हमारे पास species का नेम है as a binomial nomin culture के रूल के मताबिक अगर इसकी हमने एक variety plant को cultivate किया है तो crimson जो beauty है वे इसका cultivated plant है तो हम rosa canina के आगे inverted कोमाज लगाएंगे जिस तरह हमारे पास यह एक है inverted कोमाज लगाने के बाद हम इसको crimson beauty as it लिख देंगे second one हमारे पास है seaweed जो seaweed वाल्ड है वो cultivar की नाम को शो करते है the cultivar names are written by abbreviation seaweed for example हमारे पास जो citrulas हमारे पास है यह तो citrulas से हम इसकी cultivation की है तो इससे हम से जो new species जो आई है वो है crimson sweet तो यह एक unique name है इससे आप देख सकते हैं कि crimson sweet यानि कोई भी ऐसा fruit होगा जो थोड़ा सा मीठा सा होगा तो इसकी सवीर जो है वो क्रेक्टिक्स भी शो कर रहे है तो हमारे पास यह cultivated plant है citrulas seaweed dart उसके पाद crimson sweet याद रहे कि हमारे पास cultivated जो नाम होगा उसके दो parts होगे दोनों parts का नाम जो first letter होगा उसको हम capital letter में लिखेंगे second हमारे पास है salvia officinalis cv.tricolor हमारे पास जो tricolor है यह हमारे पास cultivated plants है unique name है as it हमारे पास salvia officinalis है वो binomalumant culture के मताबिक वो ही नाम है जो उसका पहले था एक one जो missing हो गया था जो हमारे पास hybrid general है ICBN ने एक और फार में नोथो का term introduce कराई थी जो किसी भी generalis से पहले अगर हम world नोथो लिख देंगे तो इसका मतलब होगा कि यह जो जेनरा है हमारे पास वो हमारे पास hybrid general है नोथो का world Greek language से drive हुआ है जिसका means होता है bastard तो हम इस नोथो के world को अगर हम generalis के start से लगा दें तो हम हमें idea हो जाएगा कि यह हमारे पास जो जेनरा है यह hybrid है तो आज के lecture में हमने hybrid plant hybrid general और cultivated plants के normal culture को discuss किया तो next lecture में हमने ICBN ICBN के rules को और उसके next जितनी भी हमारे पास estimatrix में जो important topic हैं तो हम उनको cover करेंगे अगर आपको कोई भी confusion हो तो आप comment कर सकते हैं अगर आपको media farm चाहिए तो मुझे वर्ट सैबर भी contact कर सकते हैं मिलते हैं next lecture में बाई बाई टाटा